वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि संप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ओम गम गणपतये नमः। गणपति बप्पा मोरिया, मंगल मूर्ति मोरिया। आप सभी को गणेश चतुर्थी की हार्दिक शुभकामनाएं। भगवान गणेश आप सभी के कष्ट दूर करें, आप सभी की मनोकामना पूर्ण करें। आज गणेश चतुर्थी के उपलक्ष्य में आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। गणेश चतुर्थी व्रत कथा और उभरे। गणेश चतुर्थी के दिन चंद्र देवता के दर्शन नहीं किए जाते हैं, भगवान गणेश की पूजा की जाती है और यह व्रत में चंद्र देवता की पूजा की जाती है। लेकिन है इस दिन चंद्र देवता के दर्शन क्यों नहीं किए जाते हैं? इसके बारे में पुराणों में एक बड़ी सुंदर से कथा प्रचलित है, जिसे आप गणेश चतुर्थी व्रत कथा के बाद सुनेंगे। मान्यता है कि भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी को विघ्नहर्ता गणेश भगवान का जन्म हुआ था। इस दिन विघ्नहर्ता गणेश भगवान की पूजा अर्चना करने से भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं और सभी कष्ट भी दूर हो जाते हैं। गणेश चतुर्थी को लेकर कई पौराणिक कथाएं प्रचलित हैं, जिसमें से एक कथा के अनुसार एक बार भगवान शिव और माता पार्वती नर्मदा नदी के तट पर बैठे हुए थे। तभी देवी पार्वती ने भोलेनाथ से समय बिताने के लिए चौपड़ खेलने को कहा। देवी पार्वती के आग्रह पर भगवान शिव चौपड़ खेलने के लिए तैयार हो गई, परंतु इस खेल में हार जीत का फैसला कौन करे का यह प्रश्न माता पार्वती के सामने उठा। ऐसे में भगवान शिव ने कुछ तिनके एकत्रित कर उसका एकता बनाकर उसकी प्राण प्रतिष्ठा की और पुतले से कहा कि हम चौपड़ खेलना चाहते हैं, लेकिन हमारी हार जीत का फैसला करने वाला यहां कोई नहीं है, इसलिए तुम्हें बताना होगा कि हमने सिर्फ कौन जीता और कौन हारा। यह कहने के बाद खेल शुरू हो गया और संयोगवश तीनों बार माता पार्वती जी जीत गई। खेल खत्म होने पर भगवान शिव ने उस बालक से हार जीत का फैसला करने के लिए कहा तो बालक ने पक्षपात करते हुए भगवान शिव को विजयी बता दिया, जिसे सुनकर माता पार्वती अत्यधिक क्रोधित हो गई और क्रोध में आकर उन्होंने इस बालक को लंगड़ा होने और किचन में पड़ा रहने का श्राप दे डाला। माता पार्वती का विरोध कर पुतला भयभीत हो गया और उसने अपने कृत्य के लिए माता पार्वती से क्षमा मांगी। कहने लगा कि मां, मुझसे अज्ञानता के कारण ऐसा हुआ है, मैंने जानबूझकर ऐसा नहीं किया, मुझे क्षमा कर दीजिए। बालक के चाणक्य पर माता पार्वती बहुत भावुक हो गई। उन्हें इस बालक पर दया आ गई। उन्होंने इस श्राप से मुक्ति पाने का उपाय उसे बताया। कहा कि यहां गणेश पूजन के लिए नाग कन्याएं आएंगी, उनके कहे अनुसार तुम भी गणेश पूजन करना, ऐसा करने से तो मुझे प्राप्त कर लोगे। यह कहकर माता पार्वती भगवान शिव के साथ कैलाश पर्वत पर चली गई। ठीक एक वर्ष बाद उस स्थान पर नाग कन्याएं आई।
नाग कन्याओं से बालक ने विघ्नहर्ता भगवान गणेश के व्रत और पूजन की विधि पूछी। पूजा विधि जानने के बाद उस बालक ने लगातार 21 दिनों तक गणेश जी का व्रत और पूजन किया। उसकी भक्तिभाव से प्रसन्न होकर गणेश जी ने उस बालक को साक्षात दर्शन दिया और मनोवांछित फल मांगने को कहा। उस पर वे बालक कहने लगा, हे विनायक जी, मुझे इतनी शक्ति दे दीजिए कि मैं अपने पैरों से चलकर अपने माता पिता के पास कैलाश पर्वत पर पहुंचे को। विनायक जी ने तथास्तु कहकर उस बालक की अपंगता दूर कर दी। फिर कैलाश व्रत पर पहुंचने के बाद बालक ने अपनी कथा भगवान शिव को सुनाई। उधर चौपड़ वाले दिन से ही मां पार्वती भोलेनाथ से नाराज हो गई थी। ऐसे में भगवान शिव ने भी बालक के बताए अनुसार 21 दिनों तक गणेश जी का व्रत और पूजन किया। इस व्रत के प्रभाव से माता पार्वती के मन में जो भगवान शिव के प्रति नाराजगी थी वह भी दूर हो गई। इसके बाद व्रत भगवान शिव ने माता पार्वती को बताया, जिसे सुनकर माता पार्वती के मन में भी अपने पुत्र कार्तिकेय से मिलने की इच्छा हुई। कार्तिकेय से मिलने के लिए माता पार्वती ने विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी का व्रत और पूजन किया और व्रत के 21वें दिन विश्व धर्म माता पार्वती से मिलने आ गए। उस दिन से विघ्नहर्ता भगवान गणेश जी का यह व्रत अत्यंत फलदायी माना जाता है। इस दिन व्रत रखने और विधि विधान से गणपति की पूजा अर्चना करने से भक्तों पर गणेश जी की विशेष कृपा बनी रहती है। दूसरी पौराणिक कथा के अनुसार एक बार सभी देवी देवता संकट में घिर गए थे और उसके निवारण के लिए वह भगवान शिव के पास कैलाश पर्वत पर पहुंचे। उस समय भगवान शिव और माता पार्वती अपने दोनों पुत्रों कार्तिकेय जी और गणेश जी के साथ बैठे हुए थे। देवताओं की समस्या सुनकर भगवान शिव ने अपने दोनों पुत्रों की तरफ और उनसे पूछा कि आप दोनों में से देवताओं की इस समस्या का समाधान कर सकता है। ये सुनते ही गणेश और कार्तिकेय जी दोनों ने एक स्वर में खुद को बताया कि सुनने के बाद भगवान शिव प्रसन्न हुए, लेकिन असमंजस में पड़ गए कि आखिर दोनों में से किसे सौंपा जाए। भगवान शिव ने कहा कि आप दोनों में से जो सबसे पहले पूरी पृथ्वी की परिक्रमा करके देवताओं की मदद करने के लिए पहले जाएगा। पिता की यह बात सुनकर कार्तिकेय अपने वाहन मोर पर पृथ्वी की परिक्रमा करने के लिए निकल गए, लेकिन गणेश जी थोड़ा सोच में पड़ गए कि एक तो भारी भरकम शरीर, ऊपर से उनका वाहन मूषक का, जो बहुत धीरे धीरे चलता, अगर वह पृथ्वी की परिक्रमा लगाने के लिए जाते तो उन्हें तो बहुत समय लग जाता। फिर कुछ सोचकर गणेश जी उठे और उन्होंने माता पार्वती और भगवान शिव की सात बार परिक्रमा करें। परिक्रमा करने के बाद फिर माता और पिता के चरणों में बैठकर भगवान शिव यह देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने गणेश जी से परिक्रमा करने का कारण पूछा तो गणेश जी ने बड़े भोलेपन से भोले शंकर को इस सवाल का जवाब देते हुए कहा कि माता पिता के चरणों में ही तो समस्त लोक होते हैं, उनके इस जवाब को सुनकर भगवान शिव अत्यंत प्रसन्न हुई और फिर गणेश जी को देवताओं की मदद करने का आदेश दिया। साथ ही कहा कि जो भी चतुर्थी के दिन विधि विधान से गणपति की पूजा अर्चना करेगा, उसकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण होगी और सभी कष्ट भी दूर हो जाएंगे। मान्यता है कि उस दिन से गणेश चतुर्थी का यह यह बनाए जाने लगा। अब जानिए कि भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन चंद्रमा के दर्शन क्यों नहीं किए जाते। वैसे तो पुराणों में इस बारे में भी कई सारी कथाएं प्रचलित हैं, लेकिन सबसे प्रचलित कथा के अनुसार एक बार चंद्रमा भी गणेश के गुस्से का शिकार हुए थे, जिसका असर कहते हैं कि उन पर आज भी होता है। कहते हैं कि एक बार कुबेर जी भगवान शिव माता पार्वती के पास एक आमंत्रण लेकर कैलाश पर्वत पर पहुंचे। वे चाहते थे कि शिव जी और पार्वती जी उनके महल में आकर उनके यहां भोजन करें, लेकिन शिव जी कुबेर की मंशा समझ गए थे। वह जानते थे कि कुबेर तो केवल अपने धन संपत्ति का दिखावा करने के लिए उन्हें अपने महल में आमंत्रित कर रहे हैं, इसलिए उन्हें कुछ जरूरी काम में उलझा होने के कारण बताते हुए आने से मना कर दिया। देवी पार्वती ने भी यह कहकर मना कर दिया कि अगर उनके स्वामी नहीं जा रहे हैं तो उनके अकेले जाने का तो प्रश्न ही नहीं उठता। ऐसे में कुबेर जी दुखी हो गए और भगवान शिव से प्रार्थना करने लगे। तब शिव जी मुस्कुराकर बोले कि कुबेर जी, अगर आपको मेरी सेवा ही करनी है तो आप मेरे पुत्र गणेश जी को साथ ले जाइए। गणेश जी आपको सेवा का पूरा मौका देंगे। शिव जी गणेश जी की समझदारी को जानते थे, इसीलिए उन्होंने यह निर्णय लिया था। अंत में कुबेर जी गणेश जी को ले जाने के लिए तैयार हो गए। अब मिठाइयों के शौकीन गणेश जी ने उस रात को के महल में भरकर भोजन किया, लेकिन इतनी मिठाइयां खाने के बाद भी उनका मन नहीं भरा। फिर वे सोचने लगे कि यहां से जाते समय अपने बड़े भाई कार्तिकेय जी के लिए भी कुछ मिठाइयां लेकर जाएंगे और कुछ खुद भी खा लेंगे। फिर क्या था, गणेश जी ने ढेर सारी मिठाई को, को अपनी गोद में रख और निकल पड़े। अपने मूषक पर सवार होकर रात का अंधेरा था, लेकिन चंद्रमा की रोशनी से कैलाश पर्वत चमक रहा था। तभी गणेश के मूषक ने मार्ग में एक सर्प को देखा और वे भय से उछल पड़े। इस कारण गणेश जी, जो कि मूषक पर बैठे हुए थे, अपना संतुलन खो बैठे और बड़ी तेजी से नीचे गिर गए। परिणाम स्वरूप उनकी सारी मिठाइयां धरती पर बिखर गई। फिर उन्होंने इधर उधर नजर से देखा कि कहीं किसी ने गिरते हुए तो नहीं देख लिया। जब किसी को नहीं पाया कि चलो अच्छा है, किसी ने मुझे गिरते हुए किसी ने नहीं देखा, लेकिन वे कहां जानते थे कि दूर आसमान से उन्होंने कोई देख रहा था और वे चंद्रमा थे। गणेश जी जब आगे बढ़े तो उन्होंने मिठाई को इकट्ठा कर रहे थे। तब उन्हें हंसने की आवाज सुनाई देने लगी। उन्होंने अपनी नजर दाईं बाईं तरफ घुमाई तो कोई नहीं दिखा। फिर जैसे ही उन्होंने आसमान की ओर देखा तो उन्होंने आसमान में चंद्रमा को हंसते हुए देखा।
ये देखते हुए गणेश जी बेहद शर्मिंदा हुए। उन्हें एहसास हो गया कि किसी ने उन्हें गिरते हुए देख लिया, लेकिन दूसरे ही पल उन्हें यह एहसास हुआ कि उनकी मदद करने के बजाय चंद्रमा उनकी मजाक बना रहा है। पल भर में चंद्रमा को चेतावनी देते हुए बोले, घमंडी चंद्रमा, इस प्रकार से मेरी मजबूरी का मजाक बना रहा हो, ये तुम्हें शोभा नहीं देता। तुम्हें तो मेरी मदद करने की बजाय मुझ पर हंस रहे हो। जाओ, मैं तुम्हें श्राप देता हूं कि आज के बाद तुम्हें विशाल गगन पर राज नहीं कर सकोगे। कोई भी तुम्हारी रोशनी को महसूस नहीं कर सकेगा। आज के बाद कोई भी नहीं देख सके। गणेश जी के मुख से निकलते ही चारों ओर अंधेरा छा गया और चंद्रमा की रोशनी भी गायब हो गई। फिर भयभीत हो गया और अगले ही पल गणेश जी के चरणों में आकर माफी मांगने लगा। मुझे मैं आपके रूप से अनजान था और अपनी सुंदरता के घमंड में आकर न जाने क्या क्या कहे गया कि हे प्रभु, मुझे क्षमा कर दीजिए। इस प्रकार चंद्रमा को अपनी गलती का पश्चाताप हुआ और वह गणेश जी के चरणों में सिर रखकर रोते हुए कहने लगे। लेकिन दूसरी ओर गणेश जी थे कि उनका क्रोध शांत होने का नाम ही नहीं ले रहा था। अपनी भूल को पहचानने के बाद आखिरकार चंद्रदेव बोले कि हे प्रभु, कृपया मुझे क्षमा कर दीजिए और मुझे शाप से मुक्त कर दीजिए। अगर मैं फिर रोशनी संसार में नहीं चला पाया तो मेरे होने ना होने का तो अस्तित्व खत्म हो जाएगा। इस प्रकार चंद्रमा को यूं लाचार और बेबस देखकर, अपनी गलती का पश्चाताप करते देखकर कुछ देर के बाद गणेश जी का क्रोध कम होने लगा। मुस्कुराए और उन्होंने चंद्रमा को क्षमा कर दिया, परंतु बोले कि है चंद्रदेव, तो मैं अपनी गलती का आभास हो गया, अच्छी बात है, लेकिन अब वे चाहकर भी अपना श्राप पूरी तरह वापस नहीं ले सकता, परंतु इस श्राप को असर को कम करने के लिए मैं तुम्हें वरदान जरूर दे सकता हूं। गणेश जी ने चंद्रमा से कहा कि ऐसे तो तुम अपनी रोशनी तो तुम खो दोगे, लेकिन एक माह में ऐसा केवल एक बार ही होगा। इसके बाद तुम फिर से समय के साथ बढ़ते जाओगे और पंद्रह दिनों के अंतराल में एक दिन के लिए अपनी संपूर्ण वेश में नजर भी आओगे। कहते हैं कि गणेश जी का दिया गया श्राप आज भी चंद्र देवता को झेलना पड़ता है। आज भी चंद्रदेव धीरे धीरे रोशनी होती है और हमें एक दिन अपने पूरे आकार में आ जाते हैं, जिसे पूर्णमासी कहा जाता है। गणेश जी के वरदान को पाकर चंद्रदेव बड़े खुश हुए और धन्यवाद देते हुए कहने लगे। तभी गणेश जी ने उन्हें एक और चेतावनी देते हुए कहा, चंद्रदेव, मेरे द्वारा दिया हुआ शाप और वरदान दोनों जरूर काम करेंगे, लेकिन साथ ही तुमने मेरा जो अपमान किया है उसी सारा संसार याद रखेगा। तुमने चतुर्थी के दिन मेरा अपमान किया है, इसलिए जो भी व्रत भाद्रपद आपके शुक्ल चतुर्थी को इस दिन तुम्हें देखेगा, उसके लिए यह अशुभ संकेत बन जाएगा और उस पर झूठा कलंक लग जाएगा।
कहते हैं कि तभी से भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी के दिन चंद्रमा के दर्शन करना वर्जित माना जाता है। अगर यह कथा आपको पसंद आई हो तो प्लीज इस वीडियो को जल्दी से लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। और अगर आप जाना चाहते हो कि गणपति जी की स्थापना कैसे करनी चाहिए तो मैंने अपने लिए इसकी वीडियो भी अपलोड कर दी है, आप उसे जरूर देखें। बोलिए गणपति बप्पा मोरया। धन्यवाद।